अगर आप बिहार बोर्ड के परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो बिहार बोर्ड में मैथमेटिक्स सबसे पहले ही होने वाला है, यानी बिहार बोर्ड की परीक्षा में मैथ सब्जेक्ट की परीक्षा सबसे पहले ही होने वाली है। तो इसी नाते मैंने सोचा कि बिहार बोर्ड के बच्चों का बहुत सारा कमेंट आ रहा था, सर प्लीज़ वीडियो बनाइए मैथमेटिक्स पर, क्योंकि हम लोगों का एग्जाम है और सबसे पहले मैथ ही है। तो भैया आप लोगों के लिए लो मैंने परोस दिया समाकलन का ये ज़बरदस्त सवाल। इसको आप सीखेंगे, सीखने के बाद इसके जैसे 10-20 क्वेश्चन आराम से कर पाएंगे और ये मेरी गारंटी है। शुरुआत करने से बाबू पहले मैं कहना चाहूँगा, यूपी, बिहार, झारखंड, राजस्थान जहाँ के भी बच्चे हैं, सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि भैया P D F Mandi dot com आप गूगल में सर्च कीजिए। मैं डेली कहता हूँ, डेली कहता रहूँगा, P D F Mandi dot com Google में सर्च करके model paper पढ़ लीजिए, यूपी बोर्ड एग्जाम होगा कि नहीं होगा उसकी न्यूज़ पढ़ लीजिए, और पेपर हल सहित भी दिया हुआ है वहाँ पर, पेपर है और हल सहित है सोल्यूशन के साथ, वो भी आपको मिल जाएगा। फ्री में बता रहा हूँ तो नहीं ले रहे हो, फीस चार्ज करता हूँ तो फ़ोन करके कहते मुझे चाहिए, तो ज़रूर आप फ्री वाली चीज़ें ज़रूर लीजिए। और हाँ, अब इस क्वेश्चन के पास आते हैं। देखो ये सवाल कहता कि समाकलन कीजिए, तो ये सवाल देखते ही दिमाग में क्या चीज़ें आ जानी चाहिए, जानते हो क्या आनी चाहिए? समाकलन का कौन सा सूत्र लगेगा बच्चों को पता ही नहीं रहता है, लेकिन आज इस वीडियो को देख करके जान जाओगे। देखो ये करड़ी में है तो ऐसा सूत्र करड़ी में ही आप खोजिए, करड़ी में या तो ये वाला सूत्र लगेगा या तो प्लस वाला या तो माइनस वाला, मतलब ये जैसे है वैसे ही सूत्र इस पर अप्लाई किए जाएंगे। क्लियर? अब इनको ज़बरदस्ती इस मॉडल में हम लोग चेंज करेंगे, ये सवाल ज़बरदस्ती हम लोग इस मॉडल में चेंज करेंगे। होगा कैसे चेंज, देखो देखो ध्यान से, X square plus four x plus one को लिख सकते हैं चार माइनस तीन। अब ये जो ब्रैकेट के अंदर मैंने लिखा है चार माइनस तीन, तो इसका मतलब हुआ कि एक, इसका मतलब क्या हुआ एक है, यहाँ एक लिखा है, परंतु जुगाड़ बना देंगे चार माइनस तीन। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि चार से लेके इधर जिधर मैं आ रहा हूँ, यहाँ से लेके इधर फार्मूला बन जाएगा, बन जाएगा ना? बोलिए क्या फार्मूला बनेगा? यक्स प्लस टू का whole square, x plus two का होल स्क्वायर और माइनस तीन है तो तीन को लिख दो करड़ी में तीन का होल स्क्वायर। जानबूझ करके मैं चाह रहा था कि इसी स्टाइल में हो जाए। अब देखो यक्स वाला पार्ट पहले आ गया और ये वाला बाद में, तो यानी ऐसे हो गया, समझ गए? तो इस मॉडल में मैंने इस सवाल को क्या किया, कन्वर्ट कर दिया। अब तो हम इसका जब सूत्र लगाएंगे तो हमारा काम हो जाएगा। तो इसका सूत्र क्या होता है, मैं लिख देता हूं सबसे पहले इसका सूत्र, रूट के अंदर x square minus a square बराबर होता है एक्स बाई टू और रूट के अंदर यही चीज़ x square minus a square, फिर हो जाएगा minus a square by two log x plus root में x square minus a square. यही इसका क्या है, यही इसका फार्मूला है। आपको बाद वाला नहीं दिख रहा होगा, मैं थोड़ा उसको नीचे लिख दूँ, minus a square by two log x plus root में x square minus a square. समझ गए आप? यही फार्मूला इसका क्या है, इसका ये और ये दोनों मिला के क्या फार्मूला है। तो ठीक इसी तरीके से यक्स का मतलब ये दोनों हो गया और स्मॉल ए का मतलब ये हो गया। क्लियर है बाबू? तो देखिए हम चेंज कर रहे हैं क्या, एक्स बटे दो मतलब x plus two upon two, फिर क्या रूट में वही चीज़ यानी यही चीज़ एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर माइनस करड़ी में तीन का होल स्क्वायर, फिर क्या है minus a square upon two, a का मतलब कड़ी में तीन, कड़ी में तीन का स्क्वायर करेंगे तो जाएगा तीन बटे दो लाग एक्स प्लस एक्स का मतलब यहाँ क्या है, यहाँ एक्स का मतलब एक्स प्लस टू है, एक्स का मतलब क्या है एक्स प्लस टू और प्लस रूट के अंदर यही चीज़ एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर माइनस कड़ी में तीन का होल स्क्वायर। अब हम आखिरी लाइन पर पहुंच गए। आखिरी लाइन, मेरी आखिरी लाइन क्या है, ध्यान दीजिए, ये आपका x plus two upon two हो गया, रूट के अंदर इनको इनको सॉल्व करेंगे तो यही क्वेश्चन में आ जाएगा। क्यों? क्योंकि इसी क्वेश्चन को बिगाड़ बिगाड़ के मैंने ऐसा बनाया, तो फिर इसको जब मैं सुधार दूंगा तो ऐसा बन जाएगा, सेम यही चीज़ आ जाएगा, आएगा ना, बोलो मेरे चेला। और फिर माइनस तीन बटे दो लाग बड़े ब्रैकेट में एक्स प्लस टू प्लस, इसको भी हम चेंज करेंगे तो क्वेश्चन ही बन जाएगा। ठीक है भाई, आ रहा समझ में? प्लस सी, ये हो गया हमारा आंसर, ये हो गया हमारा आंसर। हाँ, अगर कोई बिहार बोर्ड का बच्चा, यूपी बोर्ड का बच्चा, एमपी बोर्ड का बच्चा चाहता है मैथमेटिक्स अगर 25 दिन के अंदर, 20 दिन के अंदर पूरा तैयार करना चाहता है एग्जाम के लिए, तो वो मुझे कॉल करे। मेरा व्हाट्सअप नंबर और फ़ोन नंबर है यहाँ पर, मैं उसे सारी वीडियो दे दूंगा जो आपके एग्जाम के अंदर आने वाली है, ठीक है ना। तो ये सारी वीडियो आपको मिल जाएंगी, थोड़ा सा उसको चार्ज पे करना होगा लेकिन आपको मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप समाकलन के सवाल, एक सवाल हमसे सीखो, दस सवाल अपने से करो। बस मेरा यही मोटो कि एक सवाल सीखो और दस सवाल अपने से करो। क्लियर? मैंने सोचा क्यों ना आपको मैं इसी तरह का एक सवाल और बताऊं ताकि आपका कॉन्फिडेंस हंड्रेड परसेंट मजबूत हो जाए और आप परीक्षा के लिए सौ परसेंट तैयार हो जाए। तो देखिए इस सवाल को भी हम लोग ऐसे ही करेंगे। ये सवाल का शकल देख के पता चलता है या तो इसमें ये वाला फार्मूला लगेगा या तो इसमें ये वाला फार्मूला लगेगा, ठीक है। प्लस माइनस हो सकता है, प्लस माइनस हो सकता है कुछ भी। तो मैं जानबूझ करके ऐसे ही इस क्वेश्चन को बनाने का प्रयास करूंगा, आप भी ऐसे करना, ठीक है। देखो जानबूझ करके कैसे करेंगे, ये तो ऐसे रहेगा, माइनस पाँच की जगह कुछ और लिख दो। क्या लिखोगे कि माइनस पाँच आ जाए और हमारा वो जुगाड़ भी बनता हुआ नजर आए, तो लिख देंगे हम क्या, चार माइनस नौ। चार में से अगर हम नौ घटाएंगे तो माइनस पाँच आएगा, और इधर हम इन तीनों को लेकर के सूत्र बना लेंगे और ये हमारा पूर्ण वर्ग बन जाएगा हंड्रेड परसेंट। देखिए कैसे, देखिए मेरे मित्र, ये हो गया एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर यहाँ से लेके यहाँ तक, और माइनस तीन का स्क्वायर। क्या बात है, क्या बात है, हमारा तो इस वाले फार्मूले पे आ गया। इसमें से अगर हम केवल ये वाला फार्मूला हम लिख दें, बताते हैं फार्मूला आपको, x square minus a square, इसका फार्मूला क्या होता है, एक्स बाई टू रूट के अंदर x square minus a square minus a square upon two log, log क्या होगा, एक्स प्लस रूट के अंदर x square minus a square. बस यही ना सूत्र है, यही ना हमारा सूत्र है बेटा, ये लाग लिखा है लाग। तो क्या करेंगे, वही फार्मूला यहाँ अप्लाई करेंगे। देखिए कैसे करते हैं, x by two, x by two, x का मतलब ये दोनों, इन दोनों के बटे दो, करड़ी में ये एकदम इसी को उतार दो, करड़ी में इसी को जैसे लिखा वैसे लिख दो, फिर माइनस क्या है, ए स्क्वायर अपन टू, यानी तीन का स्क्वायर अपन टू, फिर क्या होगा लाग यक्स प्लस यानी यक्स प्लस टू लिख देंगे एक्स की जगह पर, एक्स की जगह पर एक्स प्लस टू प्लस क्या रहेगा, रूट में वही चीज़ एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर। क्लियर बाबू, लिख देंगे अंतिम में प्लस में सी। अब देखो क्या होगा, आखिरी लाइन पे हम पहुंच गए हैं, आखिरी लाइन पर, आखिरी लाइन पर देखो कैसे, x plus two upon two और रूट के अंदर इन सबको अगर सॉल्व करेंगे तो दिमाग खराब होगा, इससे बढ़िया क्वेश्चन ही लिख दो। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन को ही तो बिगाड़ बिगाड़ के हम ये पाए हैं। अब इसको फिर जब सुधारेंगे तो क्वेश्चन पा जाएंगे, यानी इतना अंदर वाला, अंदर वाला, अंदर वाला, अंदर वाला, ठीक है, मिल गया, क्लियर हो गया। माइनस तीन का स्क्वायर नौ बटे दो लाग, और बड़े ब्रैकेट के अंदर x plus two plus root के अंदर इसको हम सॉल्व नहीं करेंगे, सीधे यही लिख देंगे x square plus four x minus पाँच। ये हो गया हमारा आंसर। क्लियर, ये हो गया हमारा आंसर। आपको तो लगता है कि समझ में आया होगा, इस नाते आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट करके बताइए कैसा लगा, और मन करे तो शेयर कीजिए, शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्तों को भी इसका लाभ मिले। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए। Thank you.